हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे best 500 world history and economics MCQ series का सेट नंबर टू। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जाके सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे, करों को प्रतिगामी रिग्रेसिव कब कहा जाता है? तो यहाँ पे मैं ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, सीधे आंसर बताते हुए चलूँगा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, अमीरों की तुलना में गरीबों पर ज़्यादा बोझ। कोई भी टैक्स रिग्रेसिव कब कहा जाएगा? जब अभी अमीरों की तुलना में गरीबों पर ज़्यादा बोझ पड़े। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, सौ साल का युद्ध तेरह सौ सैंतीस से चौदह सौ तिरपन तक किसके बीच लड़ा गया था? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। एक्चुअली देखा जाए तो इसे एक सौ सोलह साल का युद्ध बोलना चाहिए, लेकिन हम लोग क्या बोलते हैं, सौ साल का युद्ध। सौ साल का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अर्थव्यवस्था की वह शाखा जिसमें सरकार स्वास्थ्य और शिक्षा में शीर्ष स्तर के अधिकारी उच्च स्तर के निर्णय लेते हैं, अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से संबंधित है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, क्विनरी सेक्टर। अर्थव्यवस्था की वह शाखा जिसमें सरकार स्वास्थ्य और शिक्षा में शीर्ष स्तर के अधिकारी उच्च स्तर के निर्णय लेते हैं, अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो क्विनरी सेक्टर। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, किस युद्ध में हार के बाद नेपोलियन को सेंट हेलेना में निर्वासित कर दिया गया था? सही आंसर क्या होगा? Battle of Waterloo. किस युद्ध में हार के बाद नेपोलियन को सेंट हेलेना में निर्वासित कर दिया गया था? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, बैटल ऑफ वाटरलू। और आपको बताना है कमेंट बॉक्स में बैटल ऑफ वाटरलू कब हुआ था। पिछले क्लास में मैंने बताया हुआ है, अब इसे थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। नेपोलियन को बाद में अफ्रीका के तट से दूर सेंट हेलेना द्वीप पर निर्वासित कर दिया गया। छः साल बाद उनकी मृत्यु हो गई पेट के कैंसर के कारण, और अठारह सौ चालीस में उनका शरीर पेरिस लौटा दिया गया, जहां उन्हें होटल डेस होटल डेस इनवैलिड्स में दफनाया गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ग्रामीण समुदाय किस प्रकार की अर्थव्यवस्था बनाते हैं? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ट्रेडिशनल इकोनॉमी, जो ट्राइब्स वगैरह होते हैं। ग्रामीण समुदाय किस प्रकार की अर्थव्यवस्था बनाते हैं? तो पारंपरिक अर्थव्यवस्था, ट्रेडिशनल इकोनॉमी। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, रूसी क्रांति के दौरान बोल्शेविक पार्टी के नेता कौन थे? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, व्लादिमीर लेनिन। रूसी क्रांति के दौरान बोल्शेविक पार्टी के नेता कौन थे? व्लादिमीर लेनिन। और इनके अपोनेंट में कौन थे? बोल्शेविक के अपोनेंट्स में कौन थे? उन्हें क्या कहा जाता था? मेंशेविक। उन्हें कहा जाता था मेंशेविक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कुजनेट कर्व किसके बीच संबंध स्थापित करता है? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, प्रति व्यक्ति आय और असमानता के बीच, पर कैपिटा इनकम इनइक्वालिटी के बीच। कुजनेट कर्व किसके बीच संबंध स्थापित करता है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, प्रति व्यक्ति आय और असमानता के बीच, पर कैपिटा इनकम और इनइक्वालिटी के बीच। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और टैक्स रेट और टैक्स रेवेन्यू कौन सा कर्व शो करता है, कि कौन सा कर्व संबंध स्थापित करता है इन दोनों के बीच? लाफर कर्व, लाफर वक्र, लाफर कर्व। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्रीमिया युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरपन में। क्रीमिया युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरपन। कब से कब तक चला था? अक्टूबर अठारह सौ तिरपन से फरवरी अठारह सौ छप्पन तक। और किनके बीच हुआ था? रूसियों और ओटोमन साम्राज्य, ब्रिटेन, फ्रांस और सार्डिनिया पिडमोंट के गठबंधन के बीच लड़ा गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, गिनी कोफिशिएंट या गिनी इंडेक्स किस कर्व से प्राप्त होता है जिसका उपयोग किसी देश में आर्थिक विकास के इंडिकेटर संकेतक के रूप में किया जा सकता है? सही आंसर यहाँ पे होगा option D, Lorenz curve. Gini coefficient या गिनी इंडेक्स किस कर्व से, वक्र से प्राप्त होता है जिसका उपयोग किसी देश में आर्थिक विकास के संकेतक के रूप में किया जा सकता है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, लॉरेंज कर्व। अब इसे थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। गिनी इंडेक्स या गिनी कोफिशिएंट लॉरेंज वक्र और पूर्ण समानता एब्सोल्यूट इक्वालिटी की एक काल्पनिक रेखा के बीच के क्षेत्र को मापता है, जिसे रेखा के नीचे अधिकतम क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। जो गिनी कोफिशिएंट है या गिनी इंडेक्स या लॉरेंज कर्व और पूर्ण समानता एब्सोल्यूट इक्वालिटी की एक काल्पनिक रेखा के बीच के क्षेत्र को मेजर करता है, जिसे रेखा के नीचे अधिकतम क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जाता है। गिनी गुणांक क्या है? गिनी कोफिशिएंट यह किसे मेजर करता है? डिग्री ऑफ इनकम इक्वालिटी को। गिनी गुणांक किसी जनसंख्या में आय आय समानता की degree, degree of income inequality को मेजर करता है। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि जो गिनी इंडेक्स है यह मेजर किसे करता है, तो किसी भी पॉपुलेशन में डिग्री ऑफ इनकम इक्वालिटी को। और जो गिनी कोफिशिएंट है यह जीरो से एक के बीच में लाई करता है। जीरो का मतलब क्या हुआ? परफेक्ट इक्वालिटी है, मतलब सब बराबर है। और वन का मतलब क्या हुआ? परफेक्ट इनइक्वालिटी है, पूर्ण असमानता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, टेनेनबर्ग का युद्ध किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? सही आंसर क्या होगा?
ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जर्मनी और रूस के बीच। टेनेनबर्ग का युद्ध किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? वर्ल्ड वॉर फर्स्ट का पहला युद्ध बोला जाता है इसे। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जर्मन, जर्मनी और रूस के बीच। कब से कब तक हुआ? तो 26 से 30 अगस्त 1914 तक हुआ था ये लड़ाई, बैटल ऑफ टेनेनबर्ग। इसमें जीता कौन था? तो जर्मनी ने इसमें जीत हासिल की थी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, आर्थिक विकास आमतौर पर किसके साथ जुड़ा होता है? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन बी, इन्फ्लेशन के साथ, मुद्रास्फीति के साथ। आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट आमतौर पर किसके साथ जुड़ा होता है? तो इन्फ्लेशन के साथ। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। कुछ कंडीशन है। इसके अलावा स्टैगफ्लेशन क्या होता है? जब महंगाई भी चरम पे हो और बेरोजगारी भी आपका चरम पे हो तो उसे क्या बोलते हैं? स्टैगफ्लेशन बोलते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फॉकलैंड का युद्ध किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इंग्लैंड और अर्जेंटीना के बीच। फॉकलैंड का युद्ध किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, इंग्लैंड और अर्जेंटीना के बीच। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय ऋण, नेशनल डेप्ट नहीं माना जाता है? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन डी, इंश्योरेंस पॉलिसी, बीमा पॉलिसिया। निम्नलिखित में से किसे नेशनल डेप्ट नहीं माना जाता है? तो इंश्योरेंस पॉलिसी को। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। राष्ट्रीय ऋण से तात्पर्य उस कुल धनराशि से है जो सरकार पर बाहरी ऋणदाताओं और घरेलू ऋणदाताओं को बकाया है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, पोर्ट्समाउथ की संधि के साथ कौन सा युद्ध औपचारिक रूप से समाप्त हो गया? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए, रूसो जापानी युद्ध। पोर्ट्समाउथ की संधि के साथ कौन सा युद्ध औपचारिक रूप से समाप्त हो गया था? तो रूसो जापानी युद्ध। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ऋण को छोड़कर कुल व्यय तथा कुल प्राप्तियों, total expenditure and total receipt के अंतर को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, राजकोषीय घाटा, फिस्कल डेफिसिट। यहाँ पे की पॉइंट क्या है? ऋण को छोड़कर, इसमें बोरोइंग क्या है, इंक्लूड नहीं है। ऋण को छोड़कर कुल व्यय तथा कुल प्राप्तियों, total expenditure and total receipt के अंतर को क्या कहा जाता है? तो फिस्कल डेफिसिट। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अच्छा, प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है? तो जब हम लोग फिस्कल डेफिसिट से इंटरेस्ट पेमेंट सब्ट्रैक्ट कर देंगे, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट पेमेंट जब हम लोग घटाते हैं तो क्या मिलता है? प्राइमरी डेफिसिट, प्राथमिक घाटा मिलता है। तो याद क्या क्या रखना है? ऋण को छोड़कर कुल व्यय तथा कुल प्राप्तियों के अंतर को क्या कहा जाता है? Fiscal deficit. और जब फिस्कल डेफिसिट से हम लोग इंटरेस्ट पेमेंट, अ, घटाएंगे तो क्या मिलेगा? प्राइमरी डेफिसिट मिलेगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, भविष्य में परमाणु युद्धों को कम करने के लिए कौन सी संधि प्रस्तावित की गई थी? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, अप्रसार संधि, शॉर्ट में इसे बोलते हैं NPT, non proliferation treaty, NPT short में इसे बोलते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किसी निश्चित अवधि के लिए देश के निर्यात एक्सपोर्ट और आयात इंपोर्ट के मौद्रिक मूल्य मॉनेटरी वैल्यू के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, बैलेंस ऑफ ट्रेड, व्यापार का संतुलन। किसी निश्चित अवधि के लिए देश के निर्यात और आयात के मौद्रिक मूल्य के बीच के अंतर को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, बैलेंस ऑफ ट्रेड, व्यापार का संतुलन। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या होता है? Value of export minus value of import. जब value of export greater than हो वैल्यू ऑफ इंपोर्ट से, तो इसे क्या बोलते हैं? ट्रेड सरप्लस कहा जाता है, इसे कहते हैं ट्रेड सरप्लस। और जब value of export less than हो वैल्यू ऑफ इंपोर्ट, तो इसे क्या बोलते हैं? ट्रेड डेफिसिट इसे कहा जाता है। तो ये दो पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखना है। अगले अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किस सभ्यता को लोकतंत्र की जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ग्रीक, यूनान भी बोलते हैं। किस सभ्यता को लोकतंत्र की जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ग्रीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। जब किसी देश को एक ही समय में चालू खाता घाटा, इंग्लिश में इसे क्या बोलते हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट और राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट का सामना करना पड़ता है, तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे बोलते हैं ट्विन डेफिसिट बोलते हैं। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। जब किसी देश को एक ही समय में चालू खाता घाटा, करंट अकाउंट डेफिसिट और राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट का सामना करना पड़ता है, तो इसे क्या कहा जाता है? ट्विन डेफिसिट बोलते हैं। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बीस जून, बीस जून को तीसरे ई स्टेट के प्रतिनिधि वर्साय के इंडोर टेनिस कोर्ट में किस लिए एकत्र हुए? तो सबसे पहले यहां से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। फ्रांसीसी समाज को, फ्रांसीसी समाज को तीन भागों में डिवाइड किया गया था। First estate, first estate, second estate, second estate और third estate, third estate. First estate में कौन थे? पादरी। सेकंड ई स्टेट में कुलीन वर्ग के लोग आते थे, कुलीन वर्ग के लोग। और थर्ड ई स्टेट में कौन थे? किसान, किसान थे और मध्यम वर्ग के व्यापारी, मध्यम वर्ग के व्यापारी। इसके अलावा यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, जो पहले और दूसरे ई स्टेट के थे ये प्रिविलेज्ड क्लास के थे, इन्हें टैक्स नहीं देना होता था। जबकि जो थर्ड ई स्टेट के थे, तीसरे ई स्टेट के जो थे, इन्हें टैक्स देना होता था। ये क्या करते थे, कर देते थे, कर देते थे, मतलब इनइक्वालिटी काफ़ी थी। अब आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, 20 जून को तीसरे ई स्टेट के प्रतिनिधि वर्साई के इंडोर टेनिस कोर्ट में किस लिए एकत्र हुए? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि वे एक ऐसा संविधान चाहते थे जो राजा की शक्तियों को सीमित करते। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मूल्य सूचकांक प्राइस इंडेक्स निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन से मापा जाता है? तो सही आंसर यहाँ पे होगा option D, purchasing power of money, पैसे की क्रय शक्ति। जो प्राइस इंडेक्स होता है निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तन से मापा जाता है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, परचेजिंग पावर ऑफ मनी। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। जो परचेजिंग पावर होता है, जो परचेजिंग पावर होता है वो क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, प्राइस इंडेक्स के। प्राइस इंडेक्स के, जैसे आपका सीपीआई हुआ, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, पीपीआई हुआ, तो यहाँ से आप एक पॉइंट आपको याद रखना है, जो परचेजिंग पावर होता है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्राइस इंडेक्स के। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, किस शहर को पुनर्जागरण के जन्म स्थान के रूप में जाना जाता है? सही आंसर यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा फ्लोरेंस। किस शहर को पुनर्जागरण के जन्म स्थान के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा फ्लोरेंस। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, डिवैल्यूएशन अवमूल्यन आमतौर पर आंतरिक कीमतों का कारण बनता है। सिंपली आपसे पूछ रहा है कि जब डिवैल्यूएशन होता है तो इंटरनल प्राइस पर क्या इफेक्ट होता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझेंगे डिवैल्यूएशन क्या होता है। पहले डिवैल्यूएशन या अवमूल्यन को समझ ले। डिवैल्यूएशन क्या होता है? डिवैल्यूएशन मान लो आज से एक साल पहले एक डॉलर दस रुपये का था, ठीक है, एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूँ, और अब कितना है, एक साल पहले एक डॉलर कितने के बराबर था, दस रुपये के। अब क्या किया आरबीआई के गवर्नर ने, आरबीआई ने क्या किया कि एक डॉलर कर दिया कितने का, बीस रुपये का। तो इसे क्या बोलते हैं, डीवैल्यूएशन बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, अवमूल्यन। इसे बोलते हैं अवमूल्यन या डीवैल्यूएशन। अब इसका फर्क क्या, इसका असर क्या आता है, तो इसका असर आता है इंटरनेशनल ट्रेड पे, ठीक है। अब एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपको दो पॉइंट नोट करना है। जब डीवैल्यूएशन होता है तो एक्सपोर्ट क्या होता है, एक्सपोर्ट आपका इंक्रीज होगा। और दूसरा जो पॉइंट क्या, क्या आपको याद रखना है, जो प्राइस होता है, जो प्राइस होता है, जो प्राइस होता है देश के उत्पाद का, देश के प्रोडक्ट का, देश के उत्पाद का ये क्या होता है, इंटरनेशनल मार्केट में, इंटरनेशनल आईएम क्या हुआ, इंटरनेशनल मार्केट में क्या हो जाता है, गिर जाता है। तो याद क्या रखना है, जब भी डीवैल्यूएशन होगा, डीवैल्यूएशन क्या होता है, एक साल पहले एक डॉलर कितने का था, दस रुपये का। अब आरबीआई ने क्या किया, इस साल एक डॉलर कर दिया बीस रुपया। तो इसे क्या बोलते हैं, डीवैल्यूएशन, या हिंदी में क्या बोलेंगे, अवमूल्यन बोलते हैं। डीवैल्यूएशन का फर्क क्या होता है, एक्सपोर्ट इंक्रीज होता है। एक्सपोर्ट क्या होता है, इंक्रीज होता है। और जो प्राइस होता है देश के प्रोडक्ट का इंटरनेशनल मार्केट में, वो क्या होता है, डिक्रीज होता है, गिर जाता है। इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो यूएसए का कोई आदमी है, वो इंडिया आया, एक साल पहले इंडिया आया था, तो यहाँ पे एक टॉय है, ठीक है, खिलौना है, इसका दाम है दस रुपया, दस रुपया दाम है। तो एक साल पहले जब आया था तो ज़्यादा पैसे नहीं थे उसके पास, तो उसने बस एक ही खिलौना खरीदा, ठीक है, और एक खिलौना खरीदने के लिए इसने पे कितना किया, एक डॉलर किया, एक, एक डॉलर पे किया। और यही बंदा जब इस साल आएगा तो अब एक डॉलर कितने का हो गया है, अब जब इस साल आया तो अब एक डॉलर बीस रुपये का हो गया है। मतलब एक डॉलर में आपको क्या करेगा, दो टॉय ले लेगा। एक ही डॉलर में पिछले बार आया था तो एक डॉलर में एक टॉय लिया, क्योंकि खिलौने का दाम कितना था, दस रुपया था। अभी खिलौने का दाम दस रुपया है, लेकिन अब वो एक डॉलर में कितना लेगा, कितना टॉय लेगा, दो ले लेगा। तो मतलब क्या हुआ, और लेके कहाँ जाएगा, अपने घर जाएगा, अपने देश जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक्सपोर्ट इंक्रीज हुआ। इसका मतलब क्या हुआ, एक्सपोर्ट इंक्रीज हुआ, लेकिन देश के उत्पाद का जो प्राइस है इंटरनेशनल मार्केट में क्या हुआ, डाउन हुआ। तो यही मैं समझा रहा था कि जब भी डीवैल्यूएशन होगा तो एक्सपोर्ट इंक्रीज होगा और प्राइस जो होगा देश के प्रोडक्ट का इंटरनेशनल मार्केट में गिरेगा। और क्या है, जो इंटरनल प्राइस है उस पर तो कोई फर्क नहीं पड़ा, आपके लिए तो एक साल पहले भी दस रुपया था, आज भी क्या है, दस रुपया है। तो इंटरनेशनल प्राइस पे, सॉरी, इंटरनल प्राइस पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, रिमेन अनचेंज, अपरिवर्तित। डिवैल्यूएशन का इंटरनल प्राइस पे क्या असर आता है, तो रिमेन अनचेंज, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, सर विलियम वालेस को किस देश के स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जाना जाता है? सही आंसर यहाँ पे होगा option B Scotland. Sir William Wallace को किस देश के स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा स्कॉटलैंड। और आज के आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं, निजी निवेश को अन्यथा कहा जाता है, private investment is otherwise called as, तो सही आंसर यहाँ पे होगा इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट क्या है? ऐसा निवेश आमतौर पर निजी कंपनियों द्वारा तब किए जाते हैं जब वे मांग और आपूर्ति के बीच अंतर देखते हैं और ऐसे उद्यम से मुनाफा कमाते हैं। तो जो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट होता है, प्रेरित निवेश, इनका इंटेंशन क्या होता है? To generate profit out of such, out of such investment. तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Pratik IQ current affair को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।